इस वक्त के एक बड़ी खबर बता दें आपको भरतपूर के बयाना से इस वक्त की बड़ी खबर बारा दिन बाद लाक्य में इंटरनेट से वा बाहल कर दी गई है गुर्जर आंदुलन के चलते इंटरनेट से वाए बंद कर दी गई थी दिल्ली मुंबई के बीच चैनों का संचालन भी जल्दी शुरू होगा फिंडोन सडक मार भी शुरू होगा तो ये रहात देने वाली खबर है, सुकुन वाली खबर है बारा दिन तक इस इलाके में इंटरनेट बंद था और अब गुर्जरांगल खत्म हो चुका है तो अब इंटरनेट से वाए भी बाहाल कर दी गई है और जल्दी दिल्ली मुंबई के बीच चैनों का संचालन भी जल्दी शुरू हो जाएगा और सडक के आतायत भी शुरू हो जाएगा तो बड़ी अच्छी खबर है लोगों के लिए सुकून देने वाली खबर है राहत की खबर है पिस्टे बाराद दीनों से इंटरनेट बंद था महाँ पर और अब इंटरनेट बाहाल कर दिया गया है तो आपको बता देगी गुर्जर आंदुलन की वज़त से दिल्ली मुंबई जो ट्रेक है महाँ पर भी ट्रेनों का संचालन बन था सडक यातायत भी बन था और इंटरनेट भी बन था तो आप समझ सकते हैं कितनी परिशान का सामना करना पड़ा था आम जन को लेकिन अब बुर्जर आंदुलन तो चलिए हमारे संबादता दीनों पारिशर इस वक्त फॉन लाइन पर जूट चुके हैं बिल्कुल हमित मैं आपको बताना चाहूंगा का बयाना के पीलू पराबर पिछले बार दिन से लगाता और गुर्जर शमाज की ओर से आरक्षड की मांग को लेकर आंदुलन चला जा रहा था जिसमें दिल्ली मुंबई जो रेल ट्रेक है उसको जाम कर दिया था वहीं बया स्चेत्र में इंटरनेट सेवा बंध थी जिसके कारर सरकारी कारों के कामकाज drives भाजी ते वहीं जो ऑन-लाइन क्लास ले रहे उनकी कलासे नहीं पारे थी यह ल defender Nah यह क्लेगार की बात करें तो पिछले बारती तेरी दिन से बयार से इतना फर्क पढ़ा है कि बाजार में बिल्कुल सनना टरा है और आवागमन जब रुक गिया तो वहाँ के लोग बयाना सेर में नहीं पहुँच पाए बिल्कुल लादिनी इस बात को इस बात को हम समझ सकते हैं कि त्योहारी सीजन है और ऐसे में आम जन को इतिनी परिशानियों का सामना कड़ना पड़ रहा था आपने लोगों से बात करी होगी व्यापारियों से भी इस बारे मीं बात करी होगी अब सब कुछ ऑपन हो रहा है क्या कुछ कहना है उनका बेल्कोल ब्यायना के ब्यापारियों ने जला कलेक्टर से भी लेकोंवान की कि पृट्ट करण क्लोडी सी वेसला से भी जुन आपील की थी कि जल्द सब्सक्राइब कर दो महिने तक वाजार में जैसे उचाल आने लगी तो जो आंदूलन का असर है पूरा बजार पर आ गया तो कह सकते हैं कहीं न कहीं जो लोगों का जन जीवन भी इस आंदूलन से बड़ा असर पड़ा है अब लोगों की जीवन भी पट्रियों पर चालू हो और आज से दिल्ली मुंबई के लिये जो रेल लैंड पर जो बंदधीन ट्रेन है आज से चालू हो जाएंगी बयाना हिंड़ान जो फटक मार गया बो भी आज से चालू हो जाएगा इंटरनेट सेवा आज सोबे से चालू कर दी गई है तो कुल मुला के जो आंदूलन की सम हाँ पर इंटरनेट सेवा बंद हो थी तो कितना मुश्किलों का सामना करना पड़ा था आम जन को भी व्यापारियों को भी क्योंकि ऑनलाइन ट्रांजेक्शन बंद थे ऑनलाइन क्लासेस नहीं हो पा रही थी ट्रेनों का वगमन बंद था सडक यातायत पूरी तरीके से थ समावा था तो कुल मिलाकर एक रहत देने वाली खबर सामना आई है बयाना से